आइसके हमारी इस Online Class में हम We Look Up पढ़ने जा रहे हैं और We Look Up की हमारी दूसरी Class है और दूसरी Class में हम आपके सांथ बात करेंगे कुछ लक्लास के बाद है हमने Last Class में बात की थी वी लॉक अप में हम Look Up कैसे लगाते हैं उसमें हम अरे का कैसे इस्तमाल करते हैं जिसे मेरा ID number सबसे starting में था अब माल लिजीए कि मेरा data जो है कुछ इस तरह का है इसका ID number स्टार्टिंग में नहीं है तो माल लिजीए मुझे अगर 107 का zone पता करना है तो हम generally we look up लगा लेकिन अगर आपको हम बात करें कि मुझे zone नहीं मुझे अगर category पता करना ह। या इससे पहले मान लिए के मैंने एक और column name का add कर दिया कि मुझे name पता करना हो तो कैसे करें कि तो name पता करना हो तो कैसे करें कि अगर हम लगाएं vlookup का formula तो vlookup हमेशा last most column को डूनता है right में कभी नहीं दिखाएगा तो क्या करें तो इसके लिए दो तीन method है सबसे पहले तो हम यहां match का formula लगाएंगे match का match formula क्या करेगा मुझे बताएगा कि 1 यहां पिर भी कहले होगे match formula बताएगा कि इसमें 107 किस particular row index number पे है comma 0 लगा दिया match formula लगाने का जब जैसे enterprise किया तो आपने देखा कि 9 आ गया अब जो 9 आया 9 किसका आया 9 आया यह जो 101 है उसका कितने नंबर पे है ठीक है अब हमारे पास एक index का formula इंडेक्स फॉर्मूला में अगर आपने पूरा पूरा एडिया सेलेक कर दिया है उद्दे देता है तो यहाँ 9 जो आपने manual डाला था से इस 9 को हम index के अंदर लगा देए तो क्या हो जाएगा है यह वी लूक अप के तरफ वर्क करेगा तो यह देखिए 106 का result आया यहाँ पर मैं 113 करूंगा तो 113 का result आया तो यह हमारा टाइमिंग शलोट आपके स्वारी यह हमारा वी लूक अप है आपके साम्दे वी लूक अप का alternative मैच और इंडेक्स समझमा है आप लोगो कोई डाउट इसमें मेहंदर जी योगेंदर जी कोई डाउट इसमें पहले सब्सक्राइब इंडेक्स में आपके पूरा डेटा सेलेक्ट कर लिया इंडेक्स पूछ रहा है कि मैं इस डेटा में इस जो आपने सब्सक्राइब का नम्म कॉलम निकाल रो का जो रिजल्ट है अटोमेटिकली देगा मैच जो की 113 को हिसाब से लुक अप करके देगा और वन आप मैनुली डाल दीजिए या इस पर भी मैच दगा दीजिए ठीक है इस पर भी चाहो तो यहां वन जो मैनुल है तो इसको भी आप यहां पे मैच लगा सकते मैच मैच हमने से लेक्ट किया लुक अब वैलो और यहां पे हैंडिंग को ले लिया यहां पे कॉमाल चीड़ो हो गया अपकर अगया नेम के जगा मैं जोन लिखूंगा जोन आजाएगा लेकिन आपको यहां पे इंडेक्स में प्रॉब्लम है कि आपको पूरा डेटा स्लेक्ट करना पड़ा पूरा डेटा क्या करना पड़ा स्लेक्ट करना पड़ा तो इसमें तरीका क्या है तरीका यह है कि आप यहां पर ऑफसेट लगा सकते हैं क्या लगा सकते हैं ऑफसेट ऑफसेट भी बिल्कुल इंडेक्स की तरह ही काम करता है लेकिन इसको आपको स्टार्टिंग डेटा दे स्टार्टिंग और यहां पर आपको देना है रो नंबर तो रो नंबर मालिजे मैंने दे दिया क्योंकि ऑफसेट हमेशा एक कम करता है तो यहां मुझे 15 के जगा पर देना होगा 14 और 1 के जगा पर जीरो देना है तब जाके मोहन शो करें तो आप अफसेट के अंदर भी अपना मैंच को कम माइन कर देते हैं तो बिलकुल आपका यह दिख रहा है ठीक है अब इसमें 1 करना होगा माइनस क्योंकि हमने जैसे बताया कि यह माइनस जो है तो आप अफसेट मैंच और इंडेक्स मैंच तोनर समय में आ गया आप लोगों को को दिक्कत इसमें याद रखेगा ऑफसेट में हमेशा एक माइनस कीजिएगा लेकि अगर आपके पास लिटेस्ट एक्सल है तो आप लगा सकते हैं यहां एक्स लुकप जी हां बिलकुल एक्स लुकप एक्स लुकप में हमने अपनी लुकप वैलु को सेलेक किया और अपने उसमें जुमना है तो इसमें जुमना है फिर आता रिटॉर्ण आड़े किस में return करना है तो हमने भुला कि return करना है माल देजिए name को और यहाँ enterprise कर दीजिए देखिए मोहन आ गया तो xlookup नया formula है इसका यूज़ कर सकते है जब आपका id जो है वो starting में ना हो उस case में आप match index का इस्तिमाल कर सकते हैं offset match का इस्तिमाल कर सकते हैं या xlookup का इस्तिमाल कर सकते है अब बात करते हैं hlookup का देखिए hlookup का यूज़म कब करते हैं जब मेरा data vertically ना होके horizontally जब देख पार है data top to bottom में है और हमारे id इस तरह से उपर से नीचे की तरफ है बट मेरे पास एक data है जिसमें मेरा data left to right है id भी इस तरह से left to right कॉलंब आईज है माले जे मुझे यहां 108 का zone बता करना है कुन सा zone है तो यहां वी lookup तो काम नहीं करेगा यहां काम करेगा hlookup hlookup पुट जन्दल lookup कहलाता है इसमें हम lookup value को select करेंगे table select करेंगे अपना कि किस table में चाहिए data चाहिए तो वी lookup में हमने table select किया था ए से ए बी सी इस तरह से left to right लेकि इसमें top to bottom select करेंगे और इसका भी same rule है कि आपका id जिसको ढुनना है और हमें इस आप पहले row में होना चाहिए और यहां पे column index number जो कि है यहां पे हमारा zone छठे नमबर पे छठा दे दिया exact match करने के लिए हमने zero दे दिया enterprise करते देखिए हमारा वेस टार्ट है तो h lookup बिलकुल v lookup की तरह होता है बस ए और जंटल होता है वर्टिकल नहीं होता है लेकिए इसको हम match index से भी कर सकते हैं हम यहां क्या करेंगे index का formula लगाते हैं index के formula में हम data को select कर लेते हैं उसके बाद यहां हम लगाते है match का formula row number तो fix है न हमारा तो match नहीं लगया row number तो हमारा है छे number column number पे यहां लगया match का formula कि match match में हमने select कर लिया 108 को और हमने पुरा row select करके दे दिया और comma zero कर दिया enterprise करते ही यहां देख सकते हैं कि आपकर turn आ गया जब match index लग सकता है तो offset match भी लग सकता है तो offset में हमने स्टार्टिंग अप देटा को select किया और यहां row number six है तो हम करेंगे five एक कम और match करेंगे इस column में match का लगाएंगे कि 108 को इसमें दूने और comma zero और इसमें हम करनेंगे minus one क्योंकि minus one करना पड़ेगा एक कम आपके सामने result आगे लेकिए आगर आपके बास excel नया excel है तो आप x look up भी लगा सकते हो कि कि हमने look up value किया किसमें look up करना है तो किसमें क्योंकि x look up urgently और vertically दोनों work करता है अब यहां पर question आता है कि क्यों हम जब h look up हमारे पास इतना है तो फिर हम क्यों match index, offset match या x look up का इस्तिमाल करें क्योंकि आप देख सकते हैं कि h look up बहुत सिंपल है तो question सेम आता है कि अगर आपका यह जो आईडी है यह स्टार्टिंग में ना होके बीच में हुआ तो वहां आपका h look up वर्क नहीं करेगा properly तो उस case में index match या offset match का इस्तिमाल कर सकते हैं या x look up का इस्तिमाल कर सकते हैं अब बात करते हैं हम तीसरी formula look up की formula look up formula क्या है देखिए मेरे पास इस तरह का data आप देख पा रहे हैं कि मेरे पास यहां sales है और sales में मुझे इसमें incentive देना है इस slide के according किसके according इस slide के according तो problem है कि इसके लिए तो हमने आपको समझाया था if का form कि आप if के formula if के अंदर लगा सकते हैं अलाएक इसको look up या look up formula से भी की जा सकती है कैसे देखिए मुझे सबका starting point को यहां लिखना है जी है और फिर अपना data अब मैं यहां लगाता हूं formula वी look up को इसको select किया data को select किया और comma two comma zero कर दिया तो यह आएगा नहीं है तो लास्ट हम जीरो क्यों लगाते है लास्ट जीरो लगाते है एक्जैक्ट मैच के लिए किसके लिए एक्जैक्ट मैच के लिए इस जीरो को हटाके मैंने one करके एंटर मार दिया तो आप देखिए यहां फिप्टीन हंडिर्ट शो कर गया ऐसा करने पर क्या होता है आपका वी लुक आप एक्जैक्ट मैच करता है तेकि जैसे मैं इसको जीरो के जगा पर one कर जाता हूँ एक group match करता है क्या करता है group match मतलब ये चेक करेगा कि 84 किसके between है जिसके between है उसके सामने value को show कर देगा समझें लेकि इसको हम लुक आप फॉर्म्ले से भी कर सकते हैं लुक आप इसको सेलेक्ट किया और हमने result को स्लेक्ट को सेलेक्ट किया और फिर हम यहां result को सेलेक्ट कर रहे है कि एक काम भी सेम करता है लेकिन लुक आप का एक benefit है कि हम इसको क्या कर सकते है मतलब कि हम इसी के अंदर अपना डेटा दा सकते हैं आज की क्लास में आपने सीखा कि हम उल्टा भी लुक आप मतलब कि राइट लेटा कैसे लुक आप करें जिसमें मैच इंडेक्स और offset मैच का function समझाया साथ में हमने एक्स लुक आप के बारे में ही बताया दूसरा हमने बात की एच लुक आप के बारे में है और एच लुक आप की जगह पर भी हम इंडेक्स मैच या ऑफsiट मैच को कैसे इस्तिवाल करेंगी या स्टाफ में हम्ने इंपॉर्टल ही सीखा के वी लुक आप में यहां थ्लु और यहीरो औ का क्या फन्टा है इसके बारे में explain किया और हमने look-up formula के बारे में भी जाता हूँ I hope कि यह चीज़ आपको समझ में आ गई होगी तो इस फाइल में आप लोगों को भेज देता हूँ अभी